नमस्कार मित्रों, मैं डी आनंद। कोरोना का कहर जारी है। ये दूसरा दौर, दूसरा चक्र काफ़ी खतरनाक है। घरों में रहें, घर से बाहर नहीं निकलें। मैं आपसे निवेदन करता हूं, सरकारी गाइडलाइन का पालन करें, कोरोना के निर्देशों का पालन करें और यदि ज़रूरी नहीं हो तो घर से बाहर नहीं निकलें, मास्क लगाकर ही चलें। और ऐसे वैक्सीनेशन का कार्य चल रहा है। वाल्मीकि नगर के राजकीय बाल विद्या केंद्र मध्य विद्यालय में भी वैक्सीन दिया जा रहा है। 8 मई 2021 को भी वैक्सीन दिया गया और 9 मई 2021 को भी दिन 10 बजे से वैक्सीनेशन का कार्य होगा। यदि आप सभी वैक्सीन नहीं लिए हैं तो वैक्सीन ज़रूर लें और सरकारी दिशा निर्देश का पालन करें, मास्क लगाकर चलें, गर्म पानी से गरारे करें और जड़ी बूटियों वाला काढ़ा ज़रूर पिएं। और यदि आप सजग रहेंगे, सचेत रहेंगे, भाप लेंगे, स्टीम लेंगे और खान पान पे परहेज करेंगे, घर से नहीं निकलेंगे तो कोरोना का चेन टूटेगा। 15 मई तक बिहार में संपूर्ण लॉकडाउन है। उम्मीद करेंगे आप सभी सरकारी गाइडलाइन का पालन करेंगे, आप स्वस्थ रहें, हम ऐसी कामना करते हैं। मैं आपका दोस्त और होस्ट डी आनंद। आप स्वरांजलि सेवा संस्थान के कार्यों को जानते हैं भली भांति। हर दिन सुबह शाम घूम घूम कर दिव्यांगजनों को भोजन बांटती है संस्था स्वरांजलि सेवा संस्थान, जिसका दुनिया में कोई नहीं। पर्यावरण संरक्षण संवर्धन के लिए हर महीने की पूर्णिमा तिथि को नारायणी गंडकी महाआरती की जाती है। मैं आपसे निवेदन करता हूं कि काफ़ी मुश्किल दौर, काफ़ी कठिन दौर चल रहा है। यदि आप धनी हैं, यदि आप अमीर हैं तो गरीबों की मदद करें ताकि कोई भी कोरोना के चलते, भूख के चलते न मरे। और पुनः मैं एक बार जिला प्रशासन पश्चिम चंपारण को, अनुमंडल प्रशासन बगहा को धन्यवाद देता हूं, और जिसके माध्यम से सारी व्यवस्था की जा रही है। और आज 8 मई 2021 हमारे करीबी भाई लक्ष्मण शर्मा जी, जो ट्रक के संचालक भी थे, पिपरा कुटी वाल्मीकि नगर में रहते थे, जिनका देहांत हो गया है। मैं नम्र आंखों से उन्हें श्रद्धांजलि देता हूं। और तबला वादक, मशहूर तबला वादक बेतिया बेतिया निवासी श्री अवधेश प्रसाद जी का भी देहांत की खबर मुझे प्राप्त हुई है। मैं उन्हें भी विनम्र श्रद्धांजलि देता हूं। मित्रों, सजग रहें, सचेत रहें और कोरोना को खेल न समझें। मैं डी आनंद आपसे विदा लेता हूं। आप लगातार हमारी गतिविधियों को देखें और यदि कोरोना से संबंधित कोई सवाल हो तो आप जरूर पूछें। Nine six nine three zero one four one one eight, Valmiki Nagar, Paschim Champaran. हमारे यूट्यूब चैनल पे आप कोरोना से संबंधित वीडियो और गीत संगीत का आनंद ले सकते हैं। यूट्यूब चैनल खोजबीन कॉमेडी और यूट्यूब चैनल सबके मन की बात।